हमें अपना प्यार देने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिएगा।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा सत्य की राह।
नमस्कार, श्री कृष्णा श्री राधे, बहुत स्वागत है आप सबका ज्योतिष दिशा सत्य की राह में। आपके साथ मैं हूं आपका एस्ट्रो फ्रेंड। आज का विषय जिसका इंतजार आप लोग कर रहे होंगे, अगर कोई आपका आपसे रूठा है, नाराज चल रहा है, किसी बात को लेकर के आपसे मलाल रखता है, तो ऐसी स्थिति में उसे मनाया कैसे जाए? क्या आपके मनाने से सामने वाला मान भी सकता है? आप मेहनत करते होंगे, हो सकता है उसके पसंद की चीजें देते होंगे, कुछ लोग गाना भी सुनाते हैं, चॉकलेट, फ्लावर्स, तमाम तरह से मनाते हैं। ये रूठना मनाना, नाराजगी कई बार बहुत लंबी चली जाती है, कई दफा तो रिश्ते ही खत्म हो जाते हैं। अभी मैंने कुछ दिन पहले ही भाई बहन के रिश्ते को लेकर के एक छोटा सा वीडियो बनाया था, क्लिप डाला था आनंदनाथ का। रक्षाबंधन भी करीब आ रहा है, बहुतों को अपने भाई बहनों को भी मनाना होगा। बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड में तो रूठना मनाना चलता ही रहता है, जैसे लगता है कई बार कि प्यार ही उसी में बस बसा हुआ है। बहरहाल विषय यही है कि रूठे स्वजन मनाइए जो रूठे सौ बार। इस दोहे की इस पंक्ति में इसका सार छुपा हुआ है। अगर आपके स्वजन अपने लोग रूठ जाएं तो उनको सौ बार रूठने के बाद मनाने की कोशिश करिएगा। मनाने के दौरान ये ना समझिएगा कि आप छोटे हो जाएंगे, क्योंकि कोई छोटा कहाँ होता है, झुकने वाला हमेशा बड़ा होता है। चलिए आते हैं अपने आज के पंचांग पर। विषय आप लोगों ने समझ लिया है, इस विषय को खूब साझा भी करना है जिससे लोगों में आपसी तालमेल बना रहे, कोई किसी से नाराज ना रहे। आषाढ़ माह कृष्ण पक्ष सप्तमी तिथि है आज की। चंद्रमा आज पूरे दिन मीन राशि में, उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र है। तो चंद्रमा के उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र वक्री शनि के आधिपत्य में आता है, जो शनि अभी वक्री चल रहा है। योग आज का रहेगा सौभाग्य, सुबह सात बजकर पांच मिनट तक।
तदनुसार दिनांक 5 July दिन गुरुवार, जिसे इंग्लिश में थर्सडे कहते हैं, राहु काल का समय नोट कर लीजिएगा। दोपहर एक बजकर तीस मिनट से लेकर के तीन बजे तक यह वो समय होता है जिसमें आपको नया और शुभ काम का आरंभ नहीं करना चाहिए, अन्यथा काम बिगड़ सकते हैं। कब करें फिर, एक बड़ा प्रश्न ये भी है। तो सुबह नौ बजे से दस बजकर तीस मिनट तक इसमें कर लीजिएगा। और जब आप ये कार्यक्रम देख रहे हैं तो इस समय नौ बज नौ बजे से दस बजकर तीस मिनट पर हम लोग फिर से एक बार मालिनी सिन्हा जी के घर की तरफ प्रस्थान करने वाले हैं। जो कल रात में कहानी अधूरी रह गई थी, उस आत्मा के साथ कम्युनिकेट करने की, उस आत्मा को पकड़ने की, उसकी इच्छाओं को समझने की, वो कहानी आज पूरी होगी ही, उसे पूरी होना ही है। हमारे पास इतना वक्त नहीं होता है। और आज सुबह चार बजकर तीस मिनट पर यहाँ जब पौ फट जाता है, क्योंकि ये पूर्वांचल है तो यहाँ सवेरा बहुत जल्दी हो जाता है, चार सवा चार बजे के आसपास उजाला होने लग जाता है, जो कि दिल्ली में साढ़े छः बजे के आसपास में होता है, साढ़े पाँच पौने छः के आसपास में होता है। उस दौरान हमारे दिल्ली से दो महाप्रकांड विद्वान हमारे ही सुपरविजन में कार्य आरंभ कर चुके हैं। तो आज तो हम उनको ले आके रहेंगे, आत्मा राम को। <laughs> आत्मा राम नाम भी देखिए। आइए ग्रहों की बात कर लेते हैं। सूर्य मिथुन राशि में, बुध राहु कर्कस्थ रहेंगे, शुक्र सिंहस्थ प्रवेश हो चुका है, बृहस्पति तुला में, शनि धनु राशि में, मंगल और केतु मकर राशि में, चंद्रमा मीन में पहुंच चुके हैं। अब बताते हैं मेष से लेकर के मीन तक पूरे दिन का हाल आप सबके लिए। सबसे पहले मेष राशि। आज किसी अपने पर ज्यादा क्रोध कर जाएंगे आप, कोई आपका अपना इसी वजह से आपसे कर, कट जाएगा, दूर हो जाएगा। तब ऐसी स्थिति में आज का ब्रह्मास्त्र आपका हेल्प करेगा। कैसे, उसके लिए हम थोड़ा सा इंतजार करवाएंगे। शिक्षा में आज मन लगेगा, विशेष रूप से बाहर जाने का कार्यक्रम बन सकता है। विदेश से संबंधित कोई विशेष समाचार आज आपको प्राप्त होगा। शुभता आपके साथ बनी रहेगी। शुभ रंग आपके लिए लाल है आज और भाग्य प्रतिशत बासठ, सिक्सटी टू। वृषभ राशि। आज वृषभ वालों के लिए खर्चे की अधिकता कमर तोड़ सकती है। बेटी की शादी तय हो सकती है। वाहन चलाते समय विशेष सावधान रहें, अन्यथा दिक्कत आपको परेशान कर सकती है। आपको बहुत सावधानी के साथ कदम आगे बढ़ाना है और सोच समझ करके चलना है। वाहन चलाते समय आपको भी सावधान रहना है, जिससे कभी किसी भी तरह की दिक्कत आपको ना आने पाए। घुटने पर आपको चोट लग सकती है।
उसमें भी आपको विशेष सावधान रहना होगा। दायां पांव टूट सकता है। वृषभ राशि वालों के लिए आज के दिन सोच समझ करके बड़े फैसले लेने हैं। व्यापारिक दृष्टिकोण से हो सकता है कि आज चमक जाए दिन। वृषभ के लिए शुभ रंग नारंगी, भाग्य प्रतिशत इक्यावन। मिथुन राशि, बेहतरीन दिन रहेगा। नए वाहन की प्राप्ति होगी। आज पैतृक संपत्ति के विवादों से आप मुक्ति पाएंगे। प्रसिद्धि आपके कदम को चूमेगी। घर में मांगलिक कार्य हो सकते हैं आज। आज कोई आपका अपना बहुत परम घनिष्ठ मित्र आपके साथ कनेक्ट हो जाएगा। पुराने मित्र से आज भेंट वार्ता भी हो सकती है। हो सकता है कि आज के दिन कोई चीट करने की फिराक में रहे, बट आपको चीट नहीं कर पाएगा। उस मैटर पर आप स्ट्रांग रहेंगे। खुद से लंबी यात्रा अवॉइड करिएगा। शिक्षा पे विशेष ध्यान दीजिएगा। विदेश से शुभ संदेश मिल सकता है। विदेश जाने के लिए विचार किए थे तो वो भी जा सकते हैं। आज संपत्ति विवादों से भी मुक्ति के दिन आ गए हैं। मां के स्वास्थ्य पर चला आ रहा धन खर्च आज खत्म हो जाएगा। नई नौकरी कर सकते हैं, नई नौकरी में आप प्रवेश कर सकते हैं। नौकरी में बदलाव की संभावनाएं मिथुन राशि वालों के लिए आज बहुत प्रबल हैं। शुभ रंग आपके लिए हरा रहेगा, भाग्य प्रतिशत सत्तावन, फिफ्टी सेवन। कर्क राशि, चंचलता आज आपके लिए घातक रहेगी। शादी ब्याह का मैटर आज टाल दें तो बेहतर है। नई नौकरी का प्रयास अभी टल जाए तो ठीक रहेगा। अभी नई नौकरी में कहीं से कोई गुंजाइश नहीं दिख रही है। आर्थिक रूप से स्थिति थोड़ी सी डावाडोल रहेगी, हिलती डुलती रहेगी। प्रयास करें कि आज आपके हाथ से किसी को उधार ना दिया जाए। कोई बहुत नीड वाला आ जाए, ज़रूरत वाला आ जाए तो सोच विचार लीजिएगा। कहने का अर्थ बस एक है, पैसा आपका फंस सकता है। कर्क राशि वालों के लिए आज बैंगनी रंग शुभ होगा, साठ प्रतिशत का भाग्य साथ देगा। सिंह राशि, कोशिश करिएगा कि आज अपने संतान से ना उलझें आप। यहां पर आपको विशेष ध्यान देना है कि आज अपना संतान अगर उलझ जाए तो आप शांत हो जाइए और वहां से हट जाइए। सिंह राशि वालों के लिए आज के दिन किसी बड़ी समस्या का समाधान प्रकृति स्वतः दिला देगी। नई नौकरी की संभावनाएं प्रबल हो रही हैं। घर में मांगलिक कार्य संपन्न हो जाएंगे।
बिटिया का हाथ आज पीला हो सकता है, शादी आज तय हो सकती है, घर में नए मेहमान आ सकते हैं, बच्चों की किलकारी भी आज गूंजेगी आपके परिवार में। शुभ रंग पीला, भाग्य प्रतिशत सड़सठ। कन्या राशि, दो राहे से एक राह चुनना आपको आता तो है, लेकिन किसी के सहारे आता है। तो आज सहारा लेने में आप शर्म ना करिएगा, ले लीजिएगा। कई बार हाथों को हाथों में लेने से बड़े काम निपट जाते हैं। तो कोशिश करें आज कन्या राशि वाले सबको साथ लेकर चले। एकला चलने का नारा आज ड्रॉप कर दीजिएगा। नई नौकरी की संभावनाएं प्रबल हो रही हैं। धन आपके पास अच्छा आएगा, रुके धन की प्राप्ति भी होगी। दोपहर तीन बजकर पच्चीस मिनट के बाद कुछ प्रिय समाचार आपके हृदय को गार्डन गार्डन करेगा। काला रंग शुभ, पैंसठ प्रतिशत का भाग्य है। काला को हम लोग के क्षेत्र में अवधि में करिया बोलते हैं, और करिया बहुत लोगों का नाम भी रहता है। कोई भी हल्का सा डार्क पैदा क्या हुआ, अरे करीबा पैदा हुई है। ये हम लोग के यहाँ की परंपरा है अवध क्षेत्र की। इसमें मोहब्बत छिपा होता है। हर गांव में दस बीस तो करिया जरूर मिल जाएंगे, और करिया मिले तो गोरे काहे नहीं मिलेंगे, तो दो चार तो गोरे भी रहते हैं। आप लोग के यहाँ भी होगा, हो सकता है। और भैया करिया गोरे अगर सुन रहे हो हमको तो माफ़ कीजिएगा, बस हंसाने के लिए बोला है मैंने। कदम आगे बढ़ाते हैं। कन्या राशि के बाद तुला। आज तुला राशि वालों के लिए एक्टिंग मॉडलिंग के क्षेत्र की जो लड़कियां हैं, मिठाई बांट दें। आज कुछ बहुत बड़ा प्रोजेक्ट आज आपके हाथ लगने वाला है। रुपए पैसे की दिक्कत कहीं से भी परेशान नहीं करेगी। अंदर की खुशी बाहर दिखेगी। मांगलिक कार्य संपन्न होंगे। कोई बड़ी समस्या से आज बाहर निकलेंगे। नई नौकरी की संभावनाएं प्रबल हो रही हैं। आज हवाई जहाज से कहीं यात्रा के लिए निकल सकते हैं, मतलब विदेश आदि से भी संबंधित शुभता प्राप्त होगी। यात्रा के माध्यम से लाभ मिलना है तो मिल जाएगा। सफेद रंग शुभ, बासठ प्रतिशत का भाग्य। वृश्चिक, बिच्छू, स्कॉर्पियंस बेचारे बनेंगे आज। कमरे की लाइट्स ऑफ करेंगे और कुछ देर अकेले में बैठेंगे। स्थितियां थोड़ी सी प्रतिकूल सी नजर आएंगी, थके थके से महसूस करेंगे। मानसिक शांति आज नहीं मिल पाएगी। वृश्चिक राशि वालों के लिए आज के दिन व्यापारिक दृष्टिकोण से बिग डिसीजन का दिन है। हो सकता है कि कोई बहुत पुराना मित्र आज आपके करीब आए, आपसे वार्तालाप करे, आप वो शुभ बनाए, आपसे शुभता प्राप्त करे। पिता के स्वास्थ्य पर चला रहा धन खर्च खत्म हो जाएगा।
माँ करीब आएगी। अगर किसी से आज रूठने मनाने की बात होगी तो आज का ब्रह्मास्त्र बहुत हेल्प करने वाला है। हो सकता है कि आज वृश्चिक राशि वाले उल्टे पांव में कहीं चोट चपेट की भी शिकार हो जाए। हड्डियों से संबंधित दिक्कत अगर वृश्चिक वालों को रही होगी तो आज वो दिक्कत बढ़ सकती है। प्रशासनिक रूप से अपने आप को हल्का पाएंगे आज। कोई काम अगर सरकारी महकमे से सोचा होगा, समझा होगा आपने, तो वो काम आपका रुक जाएगा। भाई बहन के बीच मनमुटाव की स्थिति पैदा हो सकती है। पीला रंग शुभ है आपके लिए और 50% का भाग्य है। धनुराशि, कोई रिजल्ट आपके आज अगेंस्ट जा रहा है। कोई सरकारी महकमे में आपने सर्विस के लिए अप्लाई किया था तो वहां से भी आपको निगेटिविटी मिल सकती है। धनुराशि में ही शनि बैठे हैं। शनि की दशा उत्तरा भाद्रपद में आज का सूर्योदय हुआ है। उत्तरा भाद्रपद का स्वामी शनि, शनि की दशा लंबी जा रही है, लिहाजा आज का दिन आपके लिए कहीं से भी फेवरेबल नहीं कहा जा सकता है। तो खुद को मेंटली स्ट्रांग बनाइएगा। आत्महत्या वगैरह के विचार आए तो चार छः झापड़ किसी से मार मरवा लीजिएगा अपने आप को, तब कुछ स्थिति ठीक ठाक होगी आपकी। प्रेम मोहब्बत का मामला आज गड़बड़ हो सकता है, उस पर आप फोकस कर दीजिएगा, ज़्यादा एक्सपेक्टेशन ना हो। लाल रंग शुभ है, उनहत्तर प्रतिशत का भाग्य है। मकर, आज मकर राशि वाले कुछ बड़ा करने जा रहे हैं जिसका एडवांटेज आपको भविष्य में कई रूप में मिलेगा। मकर वालों को कहीं बाहर घूमने टहलने का कार्यक्रम भी बना सकते हैं आप मित्रों के साथ। आज नया व्यापार आरंभ कर सकते हैं। अचल संपत्ति की प्राप्ति के संकेत भी आपके लिए आज प्रतीक्षारत हैं। मकर राशि वालों के लिए आज एक मामला गड़बड़ है और वो है ब्रेकअप का। सॉरी फॉर that. शिक्षा में मन लगेगा। भूरा रंग शुभ, साठ प्रतिशत का भाग। कुंभ राशि, शादी तय हो सकती है। शादी में विवाद चल रहा था तो वो आज सुलझ सकता है, सुलट सकता है। सुलझ, सुलट, सुलग, सुलभ, सारे रायमिक। आज कुंभ राशि वालों के लिए पिता के साथ कहीं घूमने टहलने का कार्यक्रम बन सकता है, लेकिन पिता के स्वास्थ्य को लेकर के गंभीर रहिएगा। कुंभ वाले जो राजनीति से जुड़े हैं उनके लिए आज बहुत बड़ा गुड न्यूज़ है। उनको आज कई प्रकार का विशेष लाभ प्राप्त हो रहा है। कुंभ राशि वालों के लिए सोच समझ करके बड़े फैसले लेने होंगे आज। किसी मित्र की मदद से कुछ विशेष कर सकते हैं। हरा रंग शुभ, इकसठ प्रतिशत का भाग्य है। अंतिम राशि मीन, जबरदस्त बारिश में भीगेंगे आज, मजा आएगा। तो बाइक से भीगने का आनंद लेना है तो हेलमेट वगैरह निकालिएगा तो सोच समझ कर कहीं <laughs> चलना बसो भैया, है ना। तो सोच समझ करके डिसीजन लीजिएगा। आज मीन राशि वालों के लिए शिक्षा के मामले में भी बड़े फैसले आ सकते हैं। शिक्षा में कुछ उन्नति आपको प्राप्त हो सकती है। बृहस्पति आपकी राशि से, अपनी राशि से, मीन राशि से अष्टम में है, तो स्वास्थ्य को लेकर के बहुत परेशान करेगा, ये आपको विशेष ध्यान देना है। गुलाबी रंग शुभ है, अड़सठ प्रतिशत का भाग्य। किसी की नाराजगी और मलाल कैसे दूर किया जाए, ये आज का ब्रह्मास्त्र रहेगा। थोड़ी ही देर में हम बताने वाले हैं। और भागलपुर में मिल भी सकते हैं चार छह लोग। का दिनेश वहाँ
हाँ गुरु जी मिल सकते हैं अभी आज चार छः लोग का पाँच सात लोग भी आ सकते हैं।
चार छह लोग आ सकते हैं, तो आना चाहें अगर भागलपुर तो हमारे पास थोड़ा सा समय और बच गया है और अब आप आ सकते हैं भागलपुर में। चलिए, आप लोग जब तक आने की तैयारी करें, प्लान करें, इक्यावन सौ रुपया इकट्ठा करें, तब तक भाग्याक्षर ले लीजिए। आइए जानते हैं आज का दिव्याक्षर भाग्याक्षर। मेष ख, वृषभ था, मिथुन ठा अक्षर, कर्क छा, सिंह शा अक्षर, कन्या का तुला धा अक्षर, वृश्चिक सा, धनु डा अक्षर, मकर टा, कुंभ चा अक्षर और मीन ला। ये आपके अपने शुभ भाग्याक्षर हैं। इन्हें सादे चौकोर कागज पर लाल रंग की इंक से लिखिए और 24 घंटे अपने पास रख लीजिए। आइए अब सक्सेस की। एक माचिस की तीली ले लीजिए, कहीं तिल्ली भी बोलते हैं, हम लोग तीली बोलते हैं।
तीन बार एंटी क्लॉकवाइज वारना है अपने सर से, फेंक दीजिए। गर्मी का मौसम है, बचा कर फेंकिएगा, सोच समझ कर देख करके। आ ही गया वो वक्त जब आपका रूठा मान जाएगा। जानते हैं आज का ब्रह्मास्त्र। एक कटोरी में गुलाब जल और गंगा जल मिला लीजिए, मात्रा का कोई बंधन नहीं है। अब मिलाने के बाद कटोरी साइड में रख दीजिए। एक सादा कागज लीजिए, उस पर उनका नाम लिखिए जिनके मन से मलाल और नाराजगी दूर करनी है, और इस कागज को उसी गुलाब जल गंगा जल वाली कटोरी में रख कर धुल दीजिए और अपने बाएं नाक की सांस, दाहिना नाक बंद करिए, बाएं से सांस इस पे छोड़िए सात बार। देखिएगा जुकाम उखाम होगा तो कहीं नाके न चू जाए उसमें, सोच समझ करके छोड़िएगा, हाँ नहीं तो पता चला कि। फिर कटोरी को ले जा करके पीपल के नीचे उड़ेल दीजिए और कटोरी लेकर के वापस आ जाइए। कई बार तो बहुत लोग कटोरी छोड़ आते हैं, मतलब इतना आप लोग सेंसिटिव मान लेते हैं, मैं सोचता भी नहीं हूँ इतना। बस इतना करिए और चार छः बार, मतलब चार छः दिन लगातार कर दीजिएगा जब तक वो मान ना जाए। और मानने के बाद एक छोटा सा कमेंट कमेंट बॉक्स में डाल दीजिएगा हमारे लिए भी। धन्यवाद, शुक्रिया। भागलपुर से अपने एस्ट्रो फ्रेंड को अनुमति दीजिएगा। फिलहाल के लिए हम बाय बाय करेंगे और आप लोग जितना खुश रहें, जितना प्रसन्न रहें, जितना देखते रहें, बोलते रहें, हंसते रहें, उतना ही हमें भी अच्छा लगेगा। आपकी प्रसन्नता हमारे जीवन की उपलब्धि कहलाएगी। शुक्रिया, धन्यवाद, नमस्कार, श्री राधे। हमें अपना प्यार देने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिएगा।